नमस्कार दोस्तों, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे कि जब आप Flute, आपकी जो बांसुरी है, कोई सी भी स्केल की हो, उस पर फ़र्क नहीं पड़ता है। जब आप उसमें ब्लो करने की कोशिश करते हैं तो आवाज़, जो साउंड है, वो कभी-कभी प्रॉपर नहीं आता है, उसमें कभी-कभी नॉइस आती है और कभी-कभी वो साउंड अच्छा भी निकल के आता है ना। तो ये क्यों आता है, इसका सॉल्यूशन क्या है, इस पर हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो ये वीडियो बिगनर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, आप शुरू से लास्ट तक देखिएगा। और अगर आप मेरा कोर्स चाहते हैं, प्रॉपर कोर्स, तो आप मुझे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कीजिए, डिस्क्रिप्शन में मैंने डिटेल्स दी हुई हैं। तो ये Flute है Shiv'z Muzic, सी स्केल की Flute है, C Medium. अब देखिए स्केल का फ़र्क क्या है कि जैसे जैसे स्केल आप चेंज करेंगे तो उसका जो साउंड है, उसकी जो पिच है, बांसुरी की पिच, वो चेंज होती जाती है। जैसे इस पर हम तीन होल क्लोज करके जब मैं साउंड निकालूंगा तो जो साउंड निकल के आएगा वो होगा सी नोट का, है ना। ये है सी। अब हल्का सा हाफ ओपन किया तो वो हो जाएगा C Sharp. तो जब आपकी C Sharp स्केल की Flute होती तो अभी जो मैंने C Sharp साउंड बजाया वो निकल के आता, ठीक है। तो ये है स्केल्स का कॉन्सेप्ट। अगर आपकी डी स्केल की होती तो जब आप तीन होल क्लोज करते तो वो साउंड निकल के आता डी नोट का, डी फ्रीक्वेंसी का। इनको हमने अलग अलग फ्रीक्वेंसी के नाम दिए हुए हैं अलग अलग पिच के अकॉर्डिंग। ये सब मैंने डिटेल में अपने कोर्स में समझाया हुआ है, तो आपको वहां समझ में आएगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं साउंड निकालने की, ब्लो करने की। <clears throat> तो जैसे आप ये ये है ब्लोइंग होल और ये है अपने सिक्स प्लेइंग होल्स, जहां पर आप फिंगर्स को रखते हैं और उठाते हैं, बंद करते हैं, क्लोज, इस तरीके से ओपन करते हैं। तो यहाँ पर आपको ब्लो करना है। जो <clears throat> ब्लोइंग का तरीका है वो ये है कि जो ये ब्लोइंग होल है, जो एक सर्कल आपको दिख रहा है जहां पर आपको ब्लो करना है, इसके पास आप देखेंगे कि एक स्टॉपर लगा होता है यहाँ पर। तो जब हम फूंक मारते हैं तो आवाज़ हमारी यहाँ से टकरा के इस तरफ निकल के जाती है और फिर ये होल्स दिए हैं, यहाँ से जो साउंड है वो प्रोड्यूस होता है। जैसे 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 फिर हम उंगलियां हटाते हैं तो वहां से साउंड निकल के बाहर आता है ना। इस तरीके से जो <clears throat> स्वर है, अलग अलग स्वर हम बांसुरी पर बजाते हैं। अब बजाने के लिए सबसे पहले जो साउंड है वही प्रॉपर आना चाहिए। तो आपको जो कोशिश करना है वो ये कि जो ब्लोइंग होल है उसकी जो बाउंड्री है, यानी उसकी जो कॉर्नर है, वहां पर आपको लिप्स का जो लोअर पार्ट ऑफ जो आपका नीचे वाला होठ है उसको अब आप, जब आप <clears throat> फूंक देने के पोस्चर बनाएंगे इस तरीके से जब आप बनाते हैं तो जो नीचे वाला पार्ट है वो इसकी एकदम बाउंड्री पर आना चाहिए, हल्का सा। आप अगर आपका साउंड प्रॉपर नहीं आ रहा है तो बांसुरी को आगे पीछे इस तरीके से करके देखिए और जो साउंड है उसको ऑब्जर्व कीजिए। कभी किसी जगह पर जो नॉइस है वो ज़्यादा आएगी और किसी जगह पर जो साउंड है वो अच्छा आएगा। जैसे अगर मैं इस तरीके से बजाता हूँ तो बिल्कुल साउंड नहीं आ रहा है ना, आपकी सारी फूंक खत्म हो जाएगी लेकिन साउंड नहीं आएगा। तो इसलिए आपको अपना थोड़ा कॉमन सेंस लगाना है। कई लोग मुझे बताते हैं कि सर मैंने बांसुरी खरीदी थी लेकिन साउंड नहीं निकल पाया तो मैंने छोड़ दी। आप सिर्फ इस वजह से छोड़िए मत, मैं चाहता हूँ कि आप अपना पैशन फॉलो कीजिए, जो आपने बांसुरी बजाने का सोचा है उसको आगे कंटिन्यू कीजिए, हिम्मत मत हारिए। स्टार्टिंग का एक दो हफ्ता आपको सिर्फ इसमें फोकस करना है। कुछ लोग इसको पूरा कवर कर लेते हैं होल को, इसलिए साउंड निकल के नहीं आता है। जो कॉन्सेप्ट है वो समझिए, आपकी जो ब्लोइंग है, जो फूंक है, वो इस होल के अंदर जानी चाहिए, तभी वो साउंड निकल के बाहर आएगा, है ना। तो आप फिर से ट्राई कीजिए। यहाँ पर नहीं आया, यहाँ पर नहीं आया, यहाँ पर नहीं आएगा, यहाँ पर आया। तो कोई एक पोजीशन होगी जहां पर आपका साउंड प्रॉपर निकल के आएगा। फिर आपको वह पोजीशन अपने माइंड में रखना है, उसको बार बार प्रैक्टिस करना है। आप चाहे तो अपने मोबाइल फ्रंट कैमरा या फिर जो मिरर है कांच, उसकी हेल्प लीजिए। वहां पर आप उसको देखिए कि आपकी जो पोजीशन है लोअर लिप की, वो उस ब्लोइंग होल के आसपास किधर जा रही है। फिर उसको आगे पीछे दाएं बाएं इस तरीके से मूव करके देखिए और सिर्फ उस पर एक दो हफ्ते के लिए प्रैक्टिस कीजिए। जब आपका साउंड प्रॉपर हो जाए उसके बाद फिर हम फिंगर्स का मूवमेंट देखते हैं। ये सब लेसन्स मेरे यूट्यूब चैनल पर भी हैं और इसका डेडिकेटेड अलग कोर्स भी है जो कि आप चेक कर सकते हैं। Thank you.